सो हेलो गाइस, नमस्कार। आज की इस video mai apko बताने वाला हूं गाइस कि आप अपनी इंस्टाग्राम आईडी को अनफ्रीज कैसे कर सकते हैं। गाइस गाइस सबसे पहले आप ये जान लें कि आईडी फ्रीज होती कैसे है। सो गाइस अगर आपकी इंस्टाग्राम आईडी है और आप अपनी इंस्टाग्राम आईडी पर कम पोस्ट अपलोड करते हैं गाइस, जैसे आप फोटो या Reels वीडियो गाइस कम अपलोड करते हैं, इंस्टाग्राम पर आप ज़्यादा टाइम नहीं देते हैं, तो इंस्टाग्राम गाइस आपकी आईडी को फ्रीज कर देता है। उसकी वजह से गाइस अगर आप अपनी इंस्टाग्राम आईडी पर कोई फ़ोटो या वीडियो भी अपलोड करेंगे गाइस तो आपकी फ़ोटो पर कम लाइक आएंगे गाइस और आपकी जो वीडियो होगी वो भी वायरल होने के काफ़ी कम चांसेस होते हैं। सो गाइस इससे पता चलता है कि आपकी इंस्टाग्राम आईडी फ्रीज हो चुकी है, जिसकी वजह से ना तो आपकी फ़ोटो पर लाइक मिल रहे हैं, ना ही तो वीडियो पर लाइक मिल रहे गाइस, ना ही तो आपके फॉलोवर इंक्रीज हो पा रहे हैं। सो गाइस आज मैं आपको इस video में बताने वाला हूं कि आप कैसे अपनी इंस्टाग्राम आईडी को अनफ्रीज कर सकते हैं। सो गाइस वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर देखना, तभी आप समझ पाएंगे। सो हेलो गाइस, मैं हूं राकेश, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से हमारे featuretech यूट्यूब चैनल में। गाइस चैनल पर नए गाइस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, वीडियो को लाइक नहीं किया गाइस तो वीडियो को लाइक भी जरूर करें। सो गाइस आइए वीडियो शुरू करते हैं। सो हेलो गाइस, जैसे आप सामने स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं गाइस, यहाँ पर मैंने इंस्टाग्राम को ओपन करके रखा है गाइस। सिंपल अगर आप भी अपनी इंस्टाग्राम आईडी को अन-, अनफ्रीज करवाना चाहते हैं गाइस तो सिंपल आपने अपनी प्रोफाइल पर जाना है। सो गाइस जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं ये मेरी पुरानी आईडी है, इसको काफ़ी टाइम से मैं इसको यूज़ नहीं कर पा रहा हूँ, तो उसकी वजह से गाइस मेरी आईडी फ्रीज हो चुकी है। मुझे ना ही तो यहाँ पर लाइक मिलते हैं गाइस, ना ही तो कोई मेरी वीडियो वायरल होती है रील पे गाइस। सो ये मेरी आईडी फ्रीज हो चुकी है गाइस, जिसके कारण मुझे ये प्रॉब्लम आ रही है। सो गाइस सिंपल आपने क्या करना है, यहाँ आप ऊपर देख सकते हैं गाइस थ्री लाइनें हैं, सिंपल आपने इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद गाइस नीचे आपके पास एक सेटिंग का एक ऑप्शन होगा, सिंपल आपने इस सेटिंग के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद गाइस सामने यहाँ पर आपके पास एक हेल्प का एक ऑप्शन है, सिंपल आपने इसके ऊपर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद गाइस सबसे टॉप पर यहाँ पर देख सकते हैं रिपोर्ट ए प्रॉब्लम का एक ऑप्शन है गाइस, सिंपल आपने इसके ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद गाइस यहाँ पर नीचे आपके पास रिपोर्ट ए प्रॉब्लम का ऑप्शन आ रहा है सबसे नीचे, सिंपल आपने इसके ऊपर क्लिक कर देना गाइस।
उसके बाद आपके पास कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन होकर आ जाएगा। अब गाइस सबसे टॉप पर यहाँ पर आपको कुछ लिखने के लिए बोल रहा है। यहाँ पर गाइस आप इंस्टाग्राम की टीम को एक मैसेज सेंड कर सकते हैं। आप ये बता सकते हैं मेरी जो इंस्टाग्राम आईडी है वो फ्रीज हो चुकी है। जब भी हम कोई इंस्टाग्राम पर कोई फ़ोटो या वीडियो अपलोड करते हैं तो वहाँ पर लाइक और व्यूज़ हमें नहीं मिल पा रहे हैं, उसके कारण हमारे फॉलोवर भी नहीं बढ़ रहे गाइस। सो यहाँ पर जैसे आप देख सकते हैं गाइस, जो मैंने लिखा है इसको मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, आप सिंपल इसको यहाँ पर कॉपी कर सकते हैं गाइस। कॉपी करने के बाद गाइस अगर आप चाहते हैं तो यहाँ पर आप स्क्रीनशॉट भी अपनी आईडी के सेंड कर सकते हैं। यहाँ पर आपने गैलरी के ऑप्शन पर जाना है, उसके बाद आप सीधे गैलरी में आ जाएंगे। अगर गाइस आपने स्क्रीनशॉट लिया है तो आप सीधे स्क्रीनशॉट को यहाँ पर सिलेक्ट कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पर सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। सिंपल मैं यहाँ पर सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ। यहाँ पर टर्न ऑन शेक एक ऑप्शन आ रहा है, सिंपल आपने इसके ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद गाइस ये मेल आपकी इंस्टाग्राम टीम को सेंड हो जाएगी और कुछ टाइम बाद गाइस आपकी आईडी Unfreeze होकर आ जाएगी आपके पास। उसके बाद गाइस आपने सिंपल क्या करना है, जब भी आप इंस्टाग्राम को ओपन करेंगे गाइस तो आपको डेली के तीन वीडियो अपलोड करने होंगे रोज़ गाइस, आपको पोस्ट भी करनी होगी। उसके बाद आपके फॉलोवर भी इंक्रीज होने लग जाएंगे गाइस और आपकी वीडियो वायरल होने के भी काफ़ी चांसेस हो जाते हैं गाइस और आपकी फ़ोटो पर लाइक भी आपको मिलेंगे और यहीं से गाइस आपकी जो रील वीडियो है वो भी वायरल हो सकती है गाइस। यही कारण होता है गाइस कि हमारी आईडी फ्रीज हो चुकी होती है, जिसके कारण हमारी रील वीडियो कभी वायरल नहीं होती है गाइस, कम व्यूज़ आते हैं, तो यही वजह होती है। आशा करता हूँ गाइस आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो को लाइक जरूर कर देना गाइस। featuretech यूट्यूब चैनल पर नए गाइस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। कोई प्रॉब्लम आती है गाइस तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट कर सकते हैं गाइस, नहीं तो आप मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक पर भी मैसेज कर सकते हैं। इंस्टाग्राम और फेसबुक का लिंक गाइस आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप गाइस हमारे टेलीग्राम में भी ज्वाइन हो सकते हैं, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वीडियो देखने के लिए गाइस आप सभी का धन्यवाद।